आज के सेशन में हम डिसकस करेंगे कि मैक्सिमम पेशेंट्स जो गाइनी ओपीडी में आ रही होती है उनका एक कंसर्न होता है कि डॉक्साइबा हमें पिछले दो तीन महीनों से सिर्फ स्पॉर्टिंग होती है और पीरियड्स नहीं आते तो इस सेशन में ये क्योरी सॉल्ट होगी कि अगर आपको स्कैंटी पिरियड्स है या आपकी ब्लीडिंग बहुत कम हो रही है तो क्या इनको पिरियड के तौर पर कंसिडर किया जाएगा या इसको जब स्पॉर्टिंग कंसिडर किया जाएगा female hormonal cycle जो है वो 28 days का होता है जिसमें पहले 14 days के अंदर endometrium यानी बच्चेदानी के अंदरूनी जिल्ली ग्रो कर रही होती है और अगले 14 days में उसकी blood supply में जाफा होता है जिसके बाद periods आते हैं तो जिल्ली lose हो जाती है या वो sluff off हो जाती है और patient periods experience करता है body के अंदर अगर किसी भी किसम का hormonal problem है अगर hormones imbalance हुए में है that may lead to heavy bleeding और scanty periods आज के session में हमने discuss करना है कि scanty periods को periods के तौर पे count किया जाएगा या just उनको spotting के तौर पे count किया जाएगा अगर कोई patient regular basis पे 28 days के बाद 2 या 3 दिन के लिए just spotting भी experience करती है तो उन days को उस patient के लिए period के days ही consider किया जाता है यही वजा है कि अगर हमने कुछ specific test करवाने हो जो के female hormones के test होते हैं या हमने कोई specific medication start करनी हो जैसे ovulation induction देनी होती है patient को pregnancy के लिए तो यह उनी days के अंदर हम इनको periods consider करेंगे और इनी periods के days में हम medicine को start करेंगे बहुत से patient का सवाल होता है कि जी हमें तो just spotting हुई है हमें brownish discharge हुआ है हमें बहुत कम bleeding हुई है तो क्या ये normal periods हैं क्या इससे हमारी body जो है वो cleanse off हो गई है या नहीं हो गई तो जी बिलकुल ये आपके इस महीने के जो hormones थे यानि इस महीने का जो hormonal cycle था उसमें जो hormones की quantity थी वो थोड़ी से imbalance थी जिसकी वज़ा से endovitrum की growth प्रॉपर तरीके से नहीं हो सकी और आपने regular heavy periods क की बजाए just spotting experience किया या जो भी आपकी regular bleeding का patron है उसकी उसकी बजाए आपको सिर्फ spotting होई है I hope कि में बहुत सी खवातीन का जो concern होता है कि हमें सिर्फ spotting हो रही है और हमें periods proper नहीं आ रहे वो clear हो गया होगा कि अगर आपको सिर्फ spotting भी होती है just for two to three days तो they are considered as normal periods I hope आज के session में आपको बहुत information मिली होगी अगर spotting या scanty periods के बारे में आपके किसी भी किसम के questions हैं तो मुझे जरूर बताएं thank you very much